और उद्यापुर के गोगुंदा से बड़ी खबर जहां नांदेश्मा मुख्य सडकमार गंबा माता मंदर के पास फिर से पैंथर दिखाई दिया पैंथर जाडियों से निकल कर रोड किनारे टहलता हुआ नजर आया नांदेश्मा के कैलाश पालेवाल ने अपनी कार में बैठ कर वीडियो बनाया देराज अस्वंदगर से घर जाते समय ये वीडियो बनाया और लगातार मुख्य सडकमार पर पैंथर की मुवमेंट से ग्रामीन डहिशत में ग्रामीनों ने वन वभाग के अधिकारियों को सुचना दी साथी ग्रामीनों ने पैंथर को पिंजरा लगा कर पकड़ने की मांग थी तो लगातार उदैपुर में पैंथर की मुवमेंट देखी जा रही है और ऐसे में लोग परिशान हैं डरे हुए हैं सहमे हुए हैं प्रशासन की तमाम कोशिशे हो रही हैं लगातार ये किसी तरीके से पैंथर को पकड़ा जाए लेकिन प्रियास भी फेल हो रहे हैं और ऐसे में लगातार पैंथर के मूमेंट कैमरा में क्याद हो रहे हैं अधिक जानकारी के लिए हमारे ब्यूरो चीफ धीरज रावल फोन लाइन पर जुड़ गए हैं दीरज क्या कुछ पूरी जानकारी देखे प्रशासन एक तरफ जहां तमाम व्यवस्ताइं कर रहा है तमाम कोशिशे कर रहा है वहां लगातार पैंथर का मूमेंट भी देखा ज़ा रहा है इस दीरज से लिए दिनों पैंथर के शिकार साथ लोगों को अपना शिकार बरेना था उसी के मज़े नदेजर जहां प्रशासन है वो लगातार आदमपोर पैंथर को पकड़ने के प्रयाच जो है फूर फूराइब लेकिन पैंथर का मोमेंट जो है वो लगातार दिखाई दिकाई दिया रहा है कल दीदी रात के शरबाद कि लिदा नान देश्वा के मुख्य शड़कपर अममामतमंदिर के समीप जो है एक जाड़े के पैंथर यहां पर दिखाई दिया है जो है वहांपर चल रहाए था उसको आपर रुखवाया गया वहीं पेंथर वहां से आखों से जो जो गया लगातार टीम वहांपर पहुंची और नहीं पर पहुंची के बाद भाद प्रशासन के और से वन वभाग के और से क्या कहा जा रहा है क्योंकि तमाम ववस्थाइं की जा रही है पिछले दिनों ड्रोन से भी लगातार निगरानी रखी जा रही थी कहां कमी रह रही है और कब तक लोग इस डर से बाहर निकल पाएंगे राहत की सांस ले पाएंगे बात की जाए तो वन वभाग की टीम जो है पर वन विपाग के लिए एक मुश्किल शामने आ रही है कि अगर पैंथर देखा जाता तो कुछी देर कंदर जो है वो ओजल हो जाता है अगर कल की बात की जा तो कल दीन में भी जो एक नील गाय का है बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी साजा करने के लिए धीरचापका